हे फ्रेंट्स वल्कम बैक टो मैं चैनल रश्मीज कुजीन फ्रेंट्स आज मैं आप लोगे साथ शेयर करें गनपती पपा की फेबरिट मोदक की रेसिपी और हम इस मोदक को बिना साचे से बनाएंगे तो फ्रेंट्स आप इस मोदक को अपने गनपती पपा के लिए जरूर और अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज मेरे वीडियो को जरूर लाइक करें शेयर करें अपने फ्रेंट्स और फैमिली के साथ और फ्रेंट्स अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइगन का ब बेसन लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर तब तक भून लेंगे जब तक की बेसन से अच्छी सी खुसबू ना जाए या इसका कच्छा पन निकल जाए बेसन को लगातार चलाते हुए मैं अच्छे से भून लिया है लगबक 10-12 मिनट के लिए अब हम इसमें डालेंगे नारियल का बुदादा तो ये मैंने लिया है 1 3 dealing cup नारियल का बुदादा और ये ग्राम्स को लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लें और फ्लेम को मीडियम और लो के बीच में रखें अच्छे से मिला लेने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चमच किश्मिस और ये मैंने कुछ काजू और बादाम को बिल्कुल बारी काट लिया है अब इन सब को अच्छे से मिला ले अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसमें दूड डालेंगे तो ये मैंने वन फोर्थ कप दूड लिया है अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके दूड डालेंगे और इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे दूट डालने के बाद लगातार हमने इसे 1 निट के लिए medium flame पर पका लिया है हमें इसे बहुत जादा नहीं पकाना है नहीं तो ये ड्राइ हो जाएंगे तो ये अब बिलकुल तैयार है तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं प्लेट में निकालने के बाद हम इसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए एक तरफ रख देंगे मिश्टन थोड़ा ठंडा हो चुका है, अब हम थोड़ा सा मिश्टन लेंगे और इसे इस तरह से मुट्टी में दवाते हुए मोदक का शेप दे देंगे या आप इसे मोदक बनाने वाले साचे से भी बना सकते हैं अब मोदक की शेप देने के लिए हम इस तरह से उपर की सरब दबाएंगे और इसे मोदक का शेप दे देंगे ये देखिए ये बिल्कुल तयार है अब मोदक के ऊपर जो लाइन्स होती है उसे बनाने के लिए हम एक स्पून लेंगे और स्पून के बैक से हम इसे हलका हलका दबा कर इसके ऊपर डिजाइन तयार करेंगे हमें इस प्रोसेस को बिल्कुल हलके हातों से करना है यह देखिए बिल्कुल इसी तरह से हमें इसे हलके तरह से दबाते हुई मोदग के ओपर ॥mania होचुका है अब इसी तरह से बाकी के मिश्रन से भी मुदक बना कर तैयार कर लें सारी मुदक अब बिल्कुल तैयार है अब हम मुदक को सजाने के लिए ये बारी कटेवे पिस्ता से गार्निश कर लेंगे अब हम इसके उपर कुछ थागे केसर के भी सजा देंगे इससे मुदक और भी जादा सुन्दर लएंगे तो लीजे दोस्तों गनपती पपा की फेबरिट मुदक अब बिलकुल तयार है तो आई होप आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज मेरे वीडियो को जरूर लाइक करें शेर करें अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ और फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट करके जरूर बताए कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी तो चलिए फ्रेंट्स फिर मिलते हैं एक नई और मज़िदार रेसिपी के साथ थैंक यू सू मच पर वाचिंग बावाई